Hello everyone, this is Manmohan Tiwari and you're watching our channel FINANCIAL PANDIT. एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूँ। हर एक दिन म्यूचुअल फंड और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड आपके लिए वीडियो लेके आता हूँ। वाकई में आप चाहते हो वीडियो का अपडेशन सबसे पहले आपको मिले, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो और लाइक और शेयर करना ना भूलो। आज वीडियो में क्या स्पेशल होने वाला है, देखो आज हम बात करेंगे कि अगर आपका पोर्टफोलियो ओवरलैप नहीं हो रहा है और अगर हम सेम कैटेगरी से दो म्यूचुअल फंड ले रहे, क्या हमारे वो पोर्टफोलियो के लिए सही है कि नहीं, क्या वो हमारे रिस्क के लिए सही है कि नहीं, क्या वो इन्वेस्टमेंट एक सही डिसीजन है कि नहीं, हम इस पे बात करेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको यहाँ पे देना चाहता हूँ। जो फर्स्ट जनवरी से NAV का रूल एप्लीकेबल होने वाला था वो अब फर्स्ट फरवरी से होगा। देखो अब सेबी ऐसी गाइडलाइंस क्यों लेके आई थी, जो फर्स्ट जनवरी से यहाँ पे NAV का रूल एप्लीकेबल होने वाला था अब वो फर्स्ट फरवरी से क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि जो ऑपरेशन उसमें लगेगा, एग्जैक्टली जो ऑपरेशन प्रेशर है उसके लिए अभी एएमसी प्रिपेयर नहीं है। जब तक एएमसी अपने आप को फुल प्रिपेयर ना कर ले ऑपरेशन के लिए, तब तक ये NAV का रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। As per the current information अभी ये फर्स्ट फरवरी से यहाँ पे एप्लीकेबल होने वाला है। लेट्स सी ऑपरेशनल वर्क के लिए एएमसी यहाँ पे पूरा प्रिपेयर हो जाती है तो ये फिर एप्लीकेबल हो जाएगा। जो न्यू इन्वेस्टर हैं और जो वाकई में अभी इस रूल के बारे में नहीं जानते हैं, तो मैं थोड़ा सा बहुत ही समराइज करके अगर बता दूं आपको कि जो भी आपका म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट है, जो भी आप म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट करते हो, तो अभी के डेट में ये होता है कि जब आपका ट्रांजेक्शन कंप्लीट होता है तो कट ऑफ टाइम के अकॉर्डिंग आपको NAV यहाँ पे मिल जाता है। अब जो ये न्यू रूल एप्लीकेबल होगा उसके बेसिस पे जब आपका पैसा एएमसी के पास पहुंचेगा और जब कट ऑफ टाइम के पहले पहुंचेगा तो आपको सेम डे का NAV मिलेगा और कट ऑफ टाइम के बाद अगर पहुंचेगा तो आपको नेक्स्ट डे का NAV मिलेगा, जो कि फर्स्ट जनवरी से एप्लीकेबल होने वाला था, लेकिन अब यहाँ फर्स्ट फरवरी से एप्लीकेबल होगा। तो आप कंफ्यूज मत होना। अब हम आते हैं इस वीडियो के मेन टॉपिक पे। देखो आज हम बात करेंगे कि एग्जैक्टली क्या सेम कैटेगरी से हम दो म्यूचुअल फंड ले सकते हैं अगर पोर्टफोलियो ओवरलैप नहीं हो रहा है। पहले हम ओवरलैपिंग को समझते हैं। ओवरलैपिंग होता क्या है? जो इन्वेस्टर यहाँ पे नए हैं शायद उनके लिए ये नया कॉन्सेप्ट होगा। ओवरलैपिंग का मतलब ये है कि आप अगर मान लो कोई म्यूचुअल फंड सेलेक्ट करते हो, म्यूचुअल फंड एबीसी और म्यूचुअल फंड एक्सवाईजेड, आप अपने पोर्टफोलियो में उसको जगह देते हो, तो ये देखते हो जो म्यूचुअल फंड एबीसी है उसके पोर्टफोलियो में यहाँ पे पंद्रह से बीस स्टॉक, पंद्रह से बीस स्टॉक्स कॉमन है जो X Y Z mutual fund के पोर्टफोलियो में भी है। इट मीन्स जितना परसेंट इस स्टॉक्स इन दोनों म्यूचुअल फंड का मैच करेगा उतना परसेंट आपका पोर्टफोलियो ओवरलैप होगा, और जितना ज़्यादा ओवरलैपिंग का परसेंटेज होगा आपके पोर्टफोलियो में उतना रिस्क का फैक्टर इंक्रीज होगा। अब इसका रिस्क का फैक्टर कैसे है थोड़ा मैं आपको ये भी समझा दूं। रिस्क का फैक्टर ऐसे है कि देखो मान लो आपने दो म्यूचुअल फंड सेलेक्ट किया एक ही कैटेगरी का, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपने एबीसी स्मॉल कैप और X Y Z small cap mutual fund select कर ली।
अब इन दोनों म्यूचुअल फंड का अगर हम ओवरलैप परसेंटेज देखें तो यहाँ पे 30 से 40 परसेंट है। इट मीन्स कि 30 से 40 परसेंट इन दोनों म्यूचुअल के पोर्टफोलियो में जो स्टॉक्स हैं वो कॉमन है, वो मैच कर रहे हैं। इट मीन्स कि हमारा पोर्टफोलियो वैसे स्टॉक्स पे ज़्यादा डिपेंड है और वैसे स्टॉक्स पे अगर ज़्यादा गिरावट हुआ या कोई नेगेटिव न्यूज़ आया तो आपके पोर्टफोलियो में सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगा। तो ऐसे रिस्क का फैक्टर काफ़ी इंक्रीज हो जाता है। कई ऐसे इन्वेस्टर हैं ये सोचते हैं कि इट मीन्स कि हमें पोर्टफोलियो ओवरलैप देखना है, अगर पोर्टफोलियो ओवरलैपिंग हो रहा है तो हमें वैसे म्यूचुअल फंड को अपने पोर्टफोलियो में जगह नहीं देना है। लेकिन अगर हम सेम कैटेगरी का म्यूचुअल फंड लेते हैं लेकिन पोर्टफोलियो ओवरलैप नहीं हो रहा है तो क्या हम उसको अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं? एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आपको समझाऊं तो यहाँ पे हम Mirae asset emerging blue chip fund को लेते हैं जो एक large and mid cap category का है। दूसरा म्यूचुअल फंड सेम कैटेगरी की बात करें तो एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी फंड जो large and mid cap category का है, दोनों सेम कैटेगरी के म्यूचुअल फंड है। अगर इन दोनों का हम ओवरलैप परसेंटेज देखें तो मैं यहाँ पे निकाला हूँ ओवरलैप परसेंटेज यहाँ पे ऑलमोस्ट देखें तो नाइन पॉइंट समथिंग हो रहा है। इट छह स्टॉक्स इसमें कॉमन है। अगर देखा जाए तो यहाँ पे एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी फंड में 56 स्टॉक्स हैं और Mirae asset emerging blue chip fund में 51 स्टॉक्स हैं। इन दोनों में से 9 स्टॉक्स हैं जो दोनों म्यूचुअल फंड में मैच कर रहे हैं। देखो ओवरलैपिंग परसेंटेज जब तक 20 से 25 परसेंट के ऊपर ना दिखे तब तक हमें टेंशन नहीं लेना है। अगर मान लो 20 से 25 परसेंट के नीचे ओवरलैपिंग हो रहा है, इट्स ओके, हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन ये दोनों म्यूचुअल फंड सेम कैटेगरी का है तो क्या हम पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं? देखो मैं अगर आपको अपना राय दूं तो कभी भी सेम कैटेगरी से दो और तीन म्यूचुअल फंड का यहाँ पे सिलेक्शन अपने पोर्टफोलियो में नहीं करना चाहिए, भले वो ओवरलैपिंग नहीं हो रहा हो। क्यों? क्योंकि देखो आप किसी भी एक कैटेगरी पे डिपेंड हो जाओगे तो रिस्क का फैक्टर काफ़ी इंक्रीज हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल हम अपने पोर्टफोलियो को डिजाइन नहीं कर सकते सिर्फ स्मॉल कैप पे फोकस करके, क्योंकि जब मार्केट में गिरावट होगा तो आपको पता है स्मॉल कैप में सबसे ज़्यादा गिरावट देखा जाता है, वैसे स्टॉक्स में सबसे ज़्यादा गिरावट होता है। और फिर अगर मार्केट 10 से 12 परसेंट का नेगेटिव रिटर्न देगा तो आपके पोर्टफोलियो में 35 से 40 परसेंट का नेगेटिव रिटर्न होगा। इट मीन्स गिरावट में सबसे ज़्यादा डेंजर है। तो वहीं पे अगर हम large and mid cap category की बात करें, ये दो म्यूचुअल फंड है, Mirae asset emerging blue chip fund और एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी फंड। देखो हालांकि ये large and mid cap category के है, लार्ज कैप का अगर परसेंटेज ज़्यादा है तो गिरावट कम देखने को मिलेगा, लेकिन लेकिन हम यहाँ पे ये भी देखेंगे कि इस म्यूचुअल फंड्स में, ऐसे म्यूचुअल फंड्स में मिड कैप कैटेगरी का भी स्टॉक्स है जो रिस्क को यहाँ पे जनरेट कर। तो हम लार्ज एंड मिड कैप पे सिर्फ फोकस कर रहे हैं तो यहाँ पे हम अपने रिस्क को इंक्रीज कर रहे हैं। एक सेम कैटेगरी का अगर आप दो म्यूचुअल फंड सेलेक्ट कर रहे हो, भले वो ओवरलैपिंग नहीं हो रहा है, फिर भी हम सेम कैटेगरी के दो म्यूचुअल फंड को ऑप्शन या जगह नहीं देंगे अपने पोर्टफोलियो में। लॉन्ग टाइम में अगर देखोगे तो वाकई में आप अपने पोर्टफोलियो का रिस्क इंक्रीज कर रहे हो। कुल मिला के अगर मैं बहुत समराइज करके बताऊं तो सेम कैटेगरी का आप दो म्यूचुअल फंड अपने पोर्टफोलियो में ना रखें। देखो, बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं जो सोचते हैं कि सिर्फ हमें रिटर्न से मतलब है, सेम कैटेगरी का हो या फिर सेम कैटेगरी का नहीं हो, म्यूचुअल फंड अगर अच्छा रिटर्न दे रहा है तो हम क्यों ना वैसे म्यूचुअल फंड को अपने पोर्टफोलियो में जगह दें। देखो, आपका मानना सही है, आपको रिटर्न पे ही फोकस करना है, लेकिन रिटर्न के साथ साथ आपको रिस्क का भी फैक्टर देखना है। देखो, हम एक साल, दो साल और तीन साल के लिए इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड में तो इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। एग्जैक्टली हमारा गोल लंबा है, हमारा यहाँ पे जो टारगेट है ऑलमोस्ट बारह साल का है। तो लॉन्ग ड्यूरेशन में कैलकुलेशन करोगे, लॉन्ग ड्यूरेशन में जाओगे तो वाकई में आपके पोर्टफोलियो के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा। कभी मार्केट में बहुत ज़्यादा गिरावट होगा तो आपको ये भी देखना है कि हमें डाउन साइड प्रोटेक्शन चाहिए अपने पोर्टफोलियो का। चलो मार्केट हाई है तो हमें अच्छा रिटर्न मिल रहा है, इट्स ओके, हाई रिटर्न के लिए हम यहाँ पे बैठे हुए हैं, हम यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। लेकिन जब मार्केट में गिरावट हो तो हमारे पोर्टफोलियो में डाउन साइड प्रोटेक्शन कितना है ये भी देखना जरूरी है। हम पोर्टफोलियो बना के इसलिए चलते हैं कि हम जो अपना रिस्क है उसको पूरा डाइवर्सिफाई कर दें और एक कैटेगरी पे फोकस करके आप अपने रिस्क को इंक्रीज कर रहे हो, अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई नहीं कर रहे हो। तो ये बहुत ज़रूरी है, जब भी म्यूचुअल फंड का सिलेक्शन करें आप सेम कैटेगरी से दो से तीन म्यूचुअल फंड को अपने पोर्टफोलियो में जगह ना दें, भले वो ओवरलैप हो रहा हो या ना ओवरलैप हो रहा। हालांकि देखो, ओवरलैपिंग हमें देखना है, चाहे हम अदर कैटेगरी के म्यूचुअल फंड को सेलेक्ट करें या फिर सेम कैटेगरी के म्यूचुअल फंड को सेलेक्ट करें, ओवरलैप हो रहा है तो हमें तो रखना ही नहीं है। लेकिन अगर नहीं ओवरलैप हो रहा और सेम कैटेगरी का है तो फिर भी हमें म्यूचुअल फंड को ऐसी जगह नहीं देना है। तो इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई क्वेरी हो, बेझिझक कमेंट बॉक्स में आए, क्वेरी जनरेट करें। आने वाले टाइम में बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया हो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।